हेलो फ्रेंड, मैं हूं gulshan और अभी आपने gulshan academy को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें फॉर मोर अपडेट्स के लिए और शेयर भी करें। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं gulshan और ये मेरी वेब डिज़ाइन tutorial का थर्ड वीडियो, जिसके अंदर आज हम बात करेंगे html के अंदर हम table फॉर्मेट कैसे बनाते हैं, यानी table के अंदर डेटा हम कैसे शो कराते हैं। तो सबसे पहले हम चलते हैं अपनी सब लाइन पर और यहाँ पे हम लोग लिखते हैं html syntax और यहाँ पे मैं टाइटल देता हूँ html table और यहाँ पे भी मैं एक हेडिंग ले लेता हूँ एच वन ताकि हमें मालूम रहे। एच वन के अंदर मैं लिख देता हूँ यहाँ पे html table. HTML के अंदर table फॉर्मेट के अंदर डेटा शो कराने के लिए हम टे-, table टैग का यूज़ करते हैं और table टैग के अंदर हम एक रो क्रिएट करने के लिए टी आर का यूज़ करते हैं, table रो। इसके अंदर मैं एक टी एच ले लेता हूँ table हेडिंग के लिए, जो भी हम फॉर्मेट बनाएंगे table का तो उसके में हम कुछ डेटा स्टोर कराएंगे। तो सबसे पहले मैं सीरियल नंबर लिया है, फिर मैं नेम ले लेता हूँ, टी एच टैग के अंदर ही ले रहा हूँ ये मैं, और फिर मैं ले लेता हूँ यहाँ फ़ोन नंबर, और फ़ोन नंबर के बाद मैं एक और फील्ड ले लेता हूँ यहाँ पे पासवर्ड। तो ये हमारा क्या हो गया यहाँ पर एक फॉर्मेट हो जाएगा, यानी हेडिंग हो जाएगी कोई भी table के, जिसके अंदर हम नीचे डेटा को स्टोर कराएंगे। तो चेक कर लेते हैं ब्राउज़र पर जाने के जाकर कि ये हमारा आ रहा है नहीं आ रहा। आ गया। देन हम आगे चलते हैं, इसके नीचे एक डेटा शो कराते हैं। डेटा शो कराने के लिए हम लोग एक और रो बनाते हैं टी आर, और टी आर के अंदर अब हम डेटा को स्टोर कराने के लिए टी डी बनाएंगे, table डेटा। अब यहाँ पे मैंने सीरियल नंबर के अंदर वन लिख दिया है। अब नेम की जगह मैं यहाँ पे एक नेम लिख देता हूँ दिगू। देन मैं क्या करता हूँ, फ़ोन नंबर की जगह एक फ़ोन नंबर लिख देता हूँ और पासवर्ड की जगह एक पासवर्ड लिख देता हूँ। और ये सारे मैं टी डी के अंदर लिख रहा हूँ, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो गया, एक डेटा हो गया। इस डेटा को मैं कॉपी कर लेता हूँ और इसको मैं एक और डेटा सेव कर देता हूँ। यहाँ पे मैं टू कर देता हूँ, टू कर देता हूँ और यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, नाम चेंज कर देता हूँ। मैं एक और डेटा लेता हूँ, सेम मैं पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पे मैं थ्री कर देता हूँ इसको, और यहाँ पे मैं नेम चेंज कर देता हूँ। काफ़ी डेटा हो गया है। चलो मैं एक, एक और डेटा ले लेता हूँ।
और यहाँ पे मैं सुमित लिख देता हूँ। तो ये हमारे पास चार डेटा आ गए हैं। इसको चेक करते हैं हम लोग। चेक करने के लिए वही ओपन इन ब्राउज़र करते हैं और हमें डेटा शो हो रहा है। लेकिन डेटा की चारों तरफ हम क्या एक बॉर्डर लेके आने चाहते हैं, तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, बॉर्डर एट्रीब्यूट का यूज़ करेंगे। वो हम table टैग के ऊपर वाले टैब में बॉर्डर लिखेंगे। वहाँ पे पैरामीटर मैंने वन दे दिया वैल्यू उसकी, और उसको ओपन इन ब्राउज़र करते हैं। तो ये हमारे पास क्या है, एक table फॉर्मेट के अंदर डेटा शो हो रहा है। अब मैं क्या करता हूँ, इसका एक बैकग्राउंड कलर देता हूँ। तो उसके लिए मैं वापस चलता हूँ और वहीं पे table टैग के अंदर ही मैं क्या लिखता हूँ, बीजी कलर, और यहाँ पे मैं एक कलर का नेम लिख देता हूँ, वैल्यू रेड। अब जाके चेक करता हूँ मैं इसको, तो हमारी table क्या होगी होगी रेड कलर की होगी होगी देखो। सो, अब वापस चलते हैं। अब मैं क्या करता हूँ, इसकी मैं विड्थ इंक्रीज़ करना चाहता हूँ, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे विड्थ एट्रीब्यूट का यूज़ करूँगा और इसमें वैल्यू डाल दी मैंने 80%। तो मेरा क्या table का विड्थ कितनी हो जाएगी, 80% इंक्रीज हो गई है। अब मैं एक और एट्रीब्यूट का यूज़ करता हूँ, अलाइन। अलाइन के अंदर अभी मैं एक वैल्यू दे रहा हूँ सेंटर। आप इसमें लेफ़्ट और राइट भी देकर चेक कर लेना। तो ये हो गया हमारे पास HTML table और उसके अंदर डेटा कैसे हम शो कराते हैं। इस वीडियो के रिगार्डिंग अगर आज आपकी कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Thank you.